Varanasi की जिला अदालत के आदेश के बाद Gyanvapi मस्जिद के सीलबंद तहखाने के व्यास का तहखाना में रात को कड़ी सुरक्षा के बीच पूजा अर्चना की गई। वहीं अब Gyanvapi के बाकी बचे तहखानों का भी ASI सर्वे कराने के लिए Hindu पक्ष ने नई याचिका डाली है। नमस्कार, CApital TV देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। चलिए आज आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में इसी के बारे में बताते हैं। Gyanvapi में ASI सर्वे की मांग, Hindu पक्ष ने डाली नई याचिका, मुस्लिम पक्ष गुस्से में। दरअसल उत्तर प्रदेश के Varanasi में स्थित Gyanvapi ढांचे के मामले में स्थानीय कोर्ट के सामने Hindu पक्ष ने एक और याचिका लगाई है। इस याचिका में Hindu पक्ष ने मांग की है कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ASI को Gyanvapi ढांचे के बाकी बचे हुए हिस्से के सर्वे का आदेश दिया जाए। इनमें वो तहखाना भी शामिल है जिसका अभी तक सर्वे नहीं किया गया है। जानकारी के अनुसार Hindu पक्ष की तरफ से राखी सिंह नाम की याचिकाकर्ता ने Varanasi के जिला न्यायालय के सामने ये याचिका लगाई है। उन्होंने ये याचिका अपने वकील सौरभ तिवारी के माध्यम से दायर की है। उन्होंने मांग की है कि Gyanvapi परिसर के भीतर स्थित बाकी बचे तहखानों का भी ASI द्वारा सर्वे कराया जाए। ढांचे के नीचे कुल आठ तहखाने हैं। याचिका में राखी सिंह ने कहा कि इनका सर्वे ASI ने पिछली बार नहीं किया था क्योंकि इसके प्रवेश बंद किए हुए थे। इन तहखानों से मलबा हटाकर और इनकी रुकावटों को किनारे करके इनका सर्वे किया जाए। बता दें कि पिछली बार सिर्फ दो ही तहखानों का ही सर्वे हुआ था, जिसमें कई Hindu शिलालेख और मूर्तियां बरामद की गई थी। Varanasi न्यायालय में लंबित श्रृंगार गौरी पूजन वाद 2022 में वादी नंबर एक राखी सिंह ने कहा कि ये सर्वे ये पता करने के लिए जरूरी है कि इस परिसर की धार्मिक स्थिति क्या है। याचिका में बताया गया कि Gyanvapi में तहखाना संख्या एन वन से लेकर एन फाइव उत्तरी तहखाना और एस वन से लेकर एस थ्री दक्षिणी तहखाना का प्रवेश बिल्कुल ही बंद है। इसके अंदर जाना संभव नहीं हो सका है। राखी सिंह ने अपनी याचिका में आगे कहा कि एन टू तहखाने की पश्चिम दीवार से एन वन को चार रास्ते हैं, लेकिन सभी बंद हैं। ऐसे में एन वन की कोई जानकारी सामने नहीं आ सकी है। ऐसे में ASI को न्यायालय ये निर्देश दे कि ये बंद तहखाने का भी सर्वे करे। राखी सिंह ने उन पांच महिलाओं में मुख्य याचिकाकर्ता है जिन्होंने Gyanvapi में पूजा अर्चना और यहां सर्वे की मांग की थी। दरअसल न्यायालय में चली प्रक्रिया के बाद ASI ने Gyanvapi परिसर का सर्वे किया था। इनकी रिपोर्ट हाल ही में ASI ने सार्वजनिक की है। इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि जहां आज मस्जिद है वहां कभी एक विशाल Hindu मंदिर हुआ करता था।
गौरतलब है कि हाल ही में Varanasi के जिला न्यायालय ने Hindu श्रद्धालुओं को Gyanvapi के भीतर व्यास जी के तहखाने में पूजा अर्चना करने की अनुमति दी थी। दरअसल Varanasi स्थित Gyanvapi मस्जिद परिसर में 31 साल बाद पूजा अर्चना हो रही है। बता दें कि 1 फरवरी सुबह लोग पूजा करने के लिए तहखाने में पहुंचे थे। दरअसल Varanasi की जिला अदालत से 31 जनवरी को Hindu पक्ष को बड़ी राहत मिली, जब कोर्ट ने परिसर में मौजूद तहखाने में हिंदुओं को पूजा पाठ करने का अधिकार देने का आदेश दिया। हिंदुओं को Gyanvapi के व्यास जी के तहखाने में पूजा पाठ करने का अधिकार मिला है। अदालत ने Varanasi के जिला मजिस्ट्रेट को Hindu पक्ष और श्री काशी विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट द्वारा नामित एक पुजारी के जरिए की जाने वाली पूजा की व्यवस्था करने का निर्देश दिया। वहीं 17 जनवरी को Varanasi जिला अदालत ने जिला मजिस्ट्रेट को रिसीवर नियुक्त करते हुए उन्हें तहखाने को सुरक्षित रखने और इसमें कोई बदलाव न करने का निर्देश दिया। 24 जनवरी को अपर जिला अधिकारी प्रकाश चंद्र के नेतृत्व में जिला प्रशासन की टीम ने डीएम को तहखाने का रिसीवर बनाकर उसे अपनी कस्टडी में लेने के संबंध में कार्यवाही पूरी की। अदालत के आदेश का पालन किया गया। Gyanvapi मामले में कोर्ट के जरिए Hindu पक्ष को व्यास का तहखाना में पूजा करने की अनुमति देने पर Varanasi के डीएम एस राजलिंगम ने मीडिया से बात की। उनसे वजूखाने के समक्ष विराजमान नंदी महाराज के सामने लगी बैरिकेडिंग को हटाकर रास्ता खोलने को लेकर सवाल किया गया। इस पर उन्होंने कहा, न्यायालय के आदेश का पालन किया गया है। वर्तमान में Gyanvapi परिसर के आसपास सुरक्षा की भी कड़ी इंतजाम किया गया है। पूजा की इजाजत मिलने के बाद परिसर में मौजूद एक श्रद्धालु ने कहा, हम कोर्ट के आदेश से बेहद खुश और भावुक हैं। हमारी खुशी की कोई सीमा नहीं है। अदालत के फैसले पर ओवैसी ने जताया दुख। दरअसल एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने Varanasi कोर्ट के फैसले पर सवाल उठाते हुए कहा कि जज साहब के रिटायरमेंट का आखिरी दिन था। 17 जनवरी को रिसीवर बैठाया गया। पूरा केस पहले से ही डिसाइड किया गया था। उन्होंने कहा कि पूरी तरह से प्लेसेज ऑफ वर्शिप एक्ट का उल्लंघन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार की तरफ से जब तक इस एक्ट पर चुप्पी नहीं तोड़ी जाती है तब तक इस तरह की चीजें होती रहेंगी। एआईएमआईएम चीफ ने कहा कि आप ये बात खुद कह रहे हैं कि 1993 के बाद वहां कुछ नहीं हो रहा था। अपील के लिए 30 दिन का समय दिया जाना चाहिए था। मस्जिद के तहखाने में पूजा अर्चना की जो इजाजत दी गई है वो पूरी तरह से गलत है। उन्होंने ये तक कह दिया कि 6 दिसंबर की घटना एक बार फिर से हो सकती है। बता दें कि 6 दिसंबर 1992 को अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद को ढा दिया गया था।
वहीं Varanasi जिला कोर्ट के Gyanvapi परिसर स्थित तहखाने में पूजा पाठ की अनुमति देने के बाद मुस्लिम पक्ष नाराज है। अब अंजुमन इंतजामिया मस्जिद की तरफ से भी बड़ा ऐलान किया गया है। संगठन की तरफ से जारी एक पत्र के अनुसार मुस्लिम पक्ष ने इस आदेश को लेकर कड़ी नाराजगी जताई है और कहा कि ये पूरी तरह से भ्रम फैलाने वाले दावे हैं, जिस पर घोर आपत्ति जाहिर की है। इसलिए कल होने वाली जुम्मे की नमाज के दिन मुस्लिम समाज के लोग अपना कारोबार बंद रखेंगे और मस्जिद में दुआ करेंगे। इस मामले में मौलाना तौकीर रजा ने भी Gyanvapi मामले को लेकर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। उन्होंने आरोप लगाते हुए ये भी दावा किया कि Gyanvapi मस्जिद को जबरदस्ती हत्याने का प्रयास किया जा रहा है। भड़काऊ बयान देते हुए उन्होंने ये भी कहा कि Gyanvapi मस्जिद को किसी सूरत में नहीं देंगे। उन्होंने आगे आरोप लगाते हुए ये भी कहा कि देश में फसाद होने की आशंका के डर की वजह से हमने तमाम बेईमानी बर्दाश्त की है। तौकीर रजा ने अदालत के कामकाज पर भी कई गंभीर सवाल खड़े किए। उन्होंने ये भी मांग की कि अदालत ये साफ करे कि इंसाफ हो रहा है। उन्होंने ये भी दावा किया कि बाबरी मस्जिद को लेकर सब्र इसलिए किया गया ताकि देश में बनाए जा रहे फसाद को खत्म किया जा सके। लेकिन अब Gyanvapi मामले को लेकर बरेली में वो जुम्मे के दिन 9 फरवरी को अपनी गिरफ्तारी देंगे। देश भर में ऐसी गिरफ्तारियां दी जाएंगी ताकि देश में अमन चैन बरकरार रखा जा सके। उन्होंने ये भी कहा कि हम बाबरी मस्जिद का जिक्र नहीं करना चाहते क्योंकि इससे हमारी न्यायपालिका की छवि खराब होती है। तौकीर ने आरोप लगाते हुए ये भी दावा किया कि उनकी मस्जिद पर बुलडोजर चलाया जा रहा है, देश के मुसलमानों के साथ लिंचिंग हो रही है। इस सभी के बाद भी सामूहिक गिरफ्तारियां देने का निर्णय लिया गया है। एक तरफ जहां Gyanvapi के बाकी बचे तहखानों का भी ASI सर्वे करने को लेकर Hindu पक्ष ने नई याचिका डाली है, तो दूसरी तरफ मुसलमानों में भी इसे लेकर जबरदस्त गुस्सा देखने को मिला है। खैर, आज के स्पेशल स्टोरी में बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh। नमस्कार।